हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी क्रिस्पी प्याज कचौड़ी जो खाने में बहुत टेस्टी लगता है। एक बार इसे ज़रूर ट्राई करके देखें। तो सबसे पहले एक पैन लेंगे, उसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल और हरी मिर्च डालेंगे कटा हुआ, जीरा डाल देंगे आधा छोटा चम्मच और अदरक डालेंगे एक इंच, इसे घीस लिया है मैंने। और प्याज डालेंगे आधा कप, इसे कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। लहसुन डालेंगे आधा छोटा चम्मच, इसे भी मैंने क्रश कर लिया था, इसे भी भून लेंगे कुछ सेकंड के लिए। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर डालेंगे आधा छोटा चम्मच, धनिया पाउडर डालेंगे आधा छोटा चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे आधा छोटा चम्मच। इसे डाल के कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। मैं उबला हुआ आलू डालूंगी। आप उबला हुआ आलू की जगह पे आप बेसन भी इसमें डाल सकते हैं और इसे डाल के कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे आधा छोटा चम्मच और आमचूर पाउडर डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच और इसे डाल के कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे। अब मैं इसे बनाऊंगी गेहूं के आटे से। तो दो कप आटा ले लेंगे, अजवाइन डालेंगे आधा छोटा चम्मच, ऐसे हाथों में क्रश कर लेंगे। दो बड़ा चम्मच इसमें मैं तेल डालूंगी, तेल या घी दोनों आप ले सकते हैं। नमक डालेंगे आधा छोटा चम्मच और इसे डाल के मिक्स कर लेंगे हाथों से। इसे प्रॉपरली मिक्स करना है। तेल डालने से जो कचौड़ी बनेगा वो खस्ता बनता है। अब इसे पानी अब इसे मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर गूंथ लूंगी। इसका ज़्यादा टाइट डो नहीं लगाना है। इसे गूंथ के पंद्रह मिनट के लिए इसे रेस्ट पे छोड़ देंगे। देखिए पंद्रह मिनट बाद एक बार और इसे गूंथ लेंगे और इसके छोटे-छोटे ऐसे बॉल बना लेंगे।
इस तरीके से देखिए मैंने सारे बॉल बना लिया। और थोड़ा सा सूखा आटा लेंगे और अपने हाथों में ऐसे लगा लेंगे, जिससे कि ये कटोरी के शेप देने में दिक्कत ना हो। अब इसमें मैं अपना स्टफिंग डालूंगी और इसे डाल के सील कर लेना ज़रूरी है। अगर सील नहीं करेंगे तो कचौड़ी जो होगा वो फट जाएगा। देखिए इसे अच्छे से प्रॉपरली सील करना ज़रूरी है। और इसे दोनों तलहटी के बीच में इसे रख के दबा लेंगे। इसे फ्लैट करने से कचौड़ी जो होगा, जो तेल में हम डालेंगे गरम तेल में, तो ये फूलेगा अच्छे से। देखिए अब मैं दूसरा कचौड़ी बना के दिखा रही हूँ। देखिए इस तरीके से सील करेंगे। अब हम एक पैन लेंगे, उसमें डालेंगे तेल। तेल को मीडियम गरम करेंगे, ज़्यादा हीट नहीं करना है, क्योंकि अगर ज़्यादा गरम कर देंगे तो लिट्टी क्या होगा कि ऊपर से ऐसे ब्राउन जल्दी हो जाएगा। अब इसमें डाल देंगे, मैं अपना कचौड़ी डाल दूंगी। इसे डालकर कुछ सेकंड पकने के बाद इसे मैं पलट दूंगी। इसे लो फ्लेम पे पकाएंगे। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। देखिए इसे पलट के गोल्डन ब्राउन कलर जब आ जाएगा तो इसे मैं और इसे मैं निकाल लूँगी एक प्लेट में। एक बैच निकलने के बाद दूसरा बैच वाला मैं फिर इसी पैन में डाल दूंगी कचौड़ी को। देखिए अब मेरा कचौड़ी तैयार है खाने के लिए। आप इसे ग्रीन चटनी या सॉस के साथ खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। इसका टेक्सचर ऐसा रहता है अंदर से।